तो आज हम जाने वाले हैं कि HDFC BANK का क्रेडिट कार्ड कैसे अप्लाई करते हैं। स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ सारा प्रोसेस कैसे क्या होता है। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर आपको H D F C credit card apply का एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर पैन नंबर डालना है, या फिर आप डेट ऑफ बर्थ भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर गेट ओटीपी करना है। अब आपने यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर डाला है उसके ऊपर ओटीपी जाएगा। ओटीपी यहाँ पर आपको डालना है and view the best card कर देना है। अब यहाँ पर अगर आपका अकाउंट HDFC BANK के अंदर है तो आपकी डिटेल्स जो है वो ऑटोमेटिक सारी यहाँ पर आ जाएंगी। आपका नेम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, ईमेल आईडी क्या है, एड्रेस क्या है, सारा कुछ ऑटोमेटिक पहले से ही फिल यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अगर आपका एक अकाउंट है HDFC BANK के अंदर तो, अगर नहीं है तो आपको सारी चीज़ें मैनुअली डालनी पड़ेगी। आपको अपना नाम डालना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, ईमेल आईडी डालनी है, एड्रेस डालना है। उसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना है, जो भी है आपके केस में, सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है या फिर स्टूडेंट वगैरह जो भी है आपको वहाँ पर डालना है। सेल्फ एम्प्लॉयड वगैरह डालते हैं तो आप किस कंपनी में काम करते हैं, कंपनी का नाम वगैरह यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको करंट डेजिग्नेशन सेलेक्ट करना है, जो भी आपका मैनेजिंग डायरेक्टर, ओनर जो भी है आपके केस में वो आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपने जो भी ऊपर एड्रेस डाला है अगर आपको वही एड्रेस सेम रखना है क्रेडिट कार्ड के ऊपर तो यहाँ पर आपको यस कर देना है। अदरवाइज कोई दूसरा एड्रेस डालना है आपको क्रेडिट कार्ड के ऊपर तो आपको इसको नो कर देना है एंड यहाँ पर मैनुअली एड्रेस टाइप कर लेना जो भी आप डालना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर टिक कर देंगे एंड चेक बेस्ट ऑफर के ऊपर क्लिक करना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, जो भी आपके लिए बेस्ट ऑफर होंगे वो यहाँ पर निकाल के देगा। अभी देख सकते हैं यहाँ पर हमारे कुछ कार्ड आ चुके हैं, जहाँ पर मुझे ये रिकमेंड कर रहा है Biz Grow credit card and यहाँ पर तीन क्रेडिट कार्ड दिख रहे हैं, Biz Grow credit card and Biz First credit card and C S C small business money back. ये तीन क्रेडिट कार्ड मुझे शो कर रहा है। आपके केस में दूसरे भी कोई हो सकते हैं तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड करूंगा जो यहाँ पर रिकमेंडेड दिखा रहा है वही वाला सेलेक्ट करें, क्योंकि उस पर आपको अच्छे खासे ऑफर वगैरह मिल जाएंगे, क्योंकि वो आपकी प्रोफाइल के हिसाब से वो सिंक करके आपको बताता है कि आपके लिए ये डील बेस्ट रहने वाली है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर की बेनिफिट्स वगैरह इसके देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि ten X cash point reward यहाँ पर इसके अंदर देखने को मिल जाता है ओनली बिजनेस स्पेंड के ऊपर। उसके बाद अप टू फिफ्टी फाइव डेज का इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिल जाता है बिल पे करने के लिए and get two thousand bonus cash point on quarterly spend up to ten percent cashback via smart buy. Smart buy app है इनका HDFC का, उसके थ्रू अगर आप बाई करते हैं तो दस परसेंट तक का कैशबैक आपको मिल जाएगा। ये सारे इसके बेनिफिट्स वगैरह हैं। एंड उसी के जस्ट नीचे यहाँ पर joining fees and renewal fees दोनों दिया गया है। ज्वाइनिंग फीस की जो है वो फाइव हंड्रेड है, बट मेरे केस में अभी जीरो है, मुझे नहीं पे करनी पड़ रही क्योंकि मुझे ये ऑफर मिला है अभी। और जस्ट उसी के नीचे लिखा हुआ है कि अगर आप एक साल के अंदर एक लाख रुपए इस कार्ड से स्पेंड करते हैं, खर्चा करते हैं, तो आपकी रिन्यूअल जो फीस है वो जीरो कर दी जाएगी, आपको कोई भी रिन्यूअल फीस नहीं पड़ने वाली है। तो इस तरीके से मेरे को ये कार्ड जो है प्रॉपर फ्री पड़ने वाला है, कोई भी ज्वाइनिंग या एनुअल फीस नहीं पड़ने वाली मेरे को। अगर आपको लगता है सारा कुछ सही है तो यहाँ पर आई कंफर्म करेंगे एंड गेट दिस कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर मेरे केस में जो मेरी प्रोफाइल है वो बिजनेस प्रोफाइल है एंड मेरा करंट अकाउंट है HDFC BANK के अंदर। तो मुझे ये बता रहा है please enter your office address, तो यहाँ पर मुझे ऑफिस एड्रेस अपना टाइप करना है। अगर आप अकाउंट जो है सेविंग अकाउंट वगैरह तो आपको ये विंडो देखने को नहीं मिलेगी। चलिए फटाफट मैं एड्रेस वगैरह डाल देता हूँ। एड्रेस वगैरह डालने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, I have read कर देंगे एंड सबमिट वेरीफाई कर देंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई करना पड़ेगा H D F C debit card के थ्रू या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू। अगर HDFC BANK के अंदर अकाउंट है तो ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, अदरवाइज आपकी वीडियो केवाईसी होने वाली है यहाँ पर। तो मेरा अकाउंट है इसलिए मैं यहाँ पर डेबिट कार्ड से वेरीफाई कर लूँगा, डेबिट कार्ड नंबर डालूंगा and expiry date and pin वगैरह डाल करके टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लूँगा एंड कंटिन्यू करूँगा। Thank you your application reference number इतना इतना इतना। तो फाइनली हमारी क्रेडिट कार्ड की एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो चुकी है। अब आपको बस वेट करना है अप्रूवल का। रेफरेंस नंबर आपको नोट डाउन कर लेना है, इसके थ्रू आप ट्रैक कर पाएंगे कि आपका एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हुआ या फिर अप्रूव हुआ, जो भी होगा आपको वहाँ पर दिख जाएगा। I hope कि आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो करना लाइक एंड चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ में, तब तक बी सेवन बी हेल्दी।